कुंदर की निवासी पेड़त यूवती का आरोप है कि आरोपी यूवक ने पहले किया रेप, दवापड़ने पर कर लिया निकाह, निकाह के कुछ दुनों बाद उसी के दोस्त ने किया गैंग रेप दरसल मुरादाबाद जनपत की थाना कुंदर की इलाकी का एक मामला सामने आया है जहांकि रहने वाली एक यूथी ने अपने साथ घटी घटना को लेकर मुरादाबाद SSP कारेले पर पहुँच कर इनसाफ की गुहार लगाते हुए एक प्रातना पत्र सौपा है दरसल इस दिये गए प्रातना पत्र में आरोपी रिजवान पुत्र मोहमद इमरान नौसेना शेख पुरपंडित नगला थाना मैना ठेर निवासी पर गंबीर आरोप लगाते हुए बताया कि रिजवान ने पीड़ता के साथ शादी का चांसा दे कर पहले तो उसका रेप क जिसके बाद पीड़ता ने रिजवान के खिलाव थाना कुंदर की में शिकायत दर्ज कर आई पीड़ता का रोप है कि शिकायत के बाद रिजवान पुत्र मोहमद इमरान ने मुझे ब्लैक मेल करना शुरू कर दिया और मुझे डरा धमका कर अपने बिजनेस पार्टनर मोह मोहमद जफर पुत्र इसमाइल निवासी थाना मैना ठेर के रहने वाले के साथ दिल्ली आने के लिए मजबूर कर दिया जिसके बाद पीड़ता का रोप है कि 12 अगस्त 2022 को अपने घर से मोहमद जफर पुत्र इसमाइल उसे बहला फुसला कर दिल्ली लेकर पहुँच गया वहीं पीड़ता का कहना है कि जफर मुझको दिल्ली अपने साली के घर लेकर पहुचा जहां पर पहले से जफर का साला उसकी साली मौझूद थी जहां उन्होंने मुझे डरा धमका कर मेरा निकाह मोहमद रिजवान पुत्र मोहमद इमरान से करा दिया जिसके बाद 31 अगस 2022 को कोट से जबरजस्ती मेरी कोट में रिश करवा दी पीड़ता का आरोप है कि रिजवान ने मुझे धोका दे कर मेरे साथ निकाह कर लिया पीड़ता का कहना है कि रिजवान पहले से ही शादी शुदा है उसके तीन बच्चे भी है महिला का यह आरोप भी है कि शादी के बाद रिजवान और जफर अर्मान और लकी जुल्फिकार और उसके अन्यसाती रोज मेरे साथ दुशकर्म करते हैं और मुझे डराते धमकात हैं वहीं पीड़ता का आरोप है कि रिजवान ने मेरे साथ निखा तो किया लेकिन निखा के कुछ दिनों के बाद मेरे साथ बारी बारी के साथ गैंग रेब किया पीड़ता का कहना है कि उसका पती और सुसराल पक्ष के लोग पीड़ता को लगाता अरधमका कर उससे अपनी शिकायत वापस लेने को लेकर लगाता अरधमका रहे हैं जिसके बाद पीड़ता ने मुरादबाद SSP कारेले पहुँचकर आरोपियों के खिलाफ एक शिकायत पत्र सौपते हुए नयाय की गौहार लगाई है अब देखना है कि ख़वर प्रकाशत होने के बाद मुरादबाद पुलिसस मामले को लेकर क्या कारवाही करती है यह तो आने वाला समय ही बताएगा क्यों आने इससपी की आयों ऐ frightening दर्वाने क्यों आएथी सर मुझे अपने खिलाफ और उनके पाटनर के खिलाफिक करवानी थी जो हको सर्मिन ने मिलकर अपने विसन पाड़ साथ मेरा ग्र lesband कीया था फिक्ट आम इक साथ गया को मैं साथiat लोग टीम है कियो पाणाड़ कि सर्व पहले में उन पर रेक केस किया था उसके बाद उन्होंने मुझे निका कर लिया था निका देली में किया था तो वहीं पर मुझे को मारते थे डराते थे और मेरे साथ गलत करवाते थे जो मेरे निका में सामिलते सब लोग वही वहीं मेरे साथ गलत करते थे तो आप मे मेरे देवर मेरे देवर ने मुझे मारा था जान समनने की धमकी दी और 5 लाख रुपे की मांग कर नहीं थी स्यूंधक पाइसे मांगे गई तो मैंने माना कर दिया था मैं घाजंदी करें बेका हम और अपने में कहां से लागए देती पैसा तो फिर मैंने कुणर की थाने में में एप्लिकेशन भी दी थी लेकिन सर मेरी कोई सुनवाइं नहीं मैं जब घर बाप से आई तो मुझे जान समाने की दमकी दी गई, मेरे हजबेंट न मुझे मारा, उसके वाद में कुदर कि थाने मेरी रिपोर्ट नहीं लिखी गई, पती का नम क्या है, रिजवान, और अन्य लोगों क्या नाम है, इनके पार्टनर का जफर नाम है, और जफर के साडू अनीज, उनकी साली अफसाना, और जफर के साले कलू, और अफसाना का भांजा, अर्मान, और अनीज का भांजा, जुल्फेकार, उनके चाता पती अपकी अपसे, सर्व तो वो बारा दिन सा भागो हुए मेरे पास से, पती ने आप पर वो पार्टनर है, उसे मंगलम सिल्क साडी, एक प्राचीनतम साडी प्रतिष्ठान, हमारे यहां उपलब्द सभी प्रकार के लहंगा ओडनी, बनारसी सिल्क साडी की बहतरीन रेंज, एवं डिजाइनर साडिया, आपकी वेवाहिक तयारियों की संपूर्ण साडी रेंज, तो आज ही आईए मंगलम सिल्क साडी, पूजा मार्केट, तिलगवार मतुरा